ओम स्री गनेशा नमदूस्तू एश्ट्रू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हाड़ दिक्ष वागत है दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 21 जून बुद्वार की रासी फल के बारे में कि यहाँ दिन मीन रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला है किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पा पूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के यंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंश सके चली दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा मीन राशी वालों के लिए बुद्दुवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तो आज किसी कार्रे को लेकर अच्छी सफलता प्राप्त होने की संभवना पाई जाती है यदि आप किसी तरह की कार्रे योजनाओं को विस्तार करने की कुशिस करते हैं या किसी नए कार्रे का सुबारम करना चाते हैं तो उसमें आपको अच्छी सफलता प्राप्त हो सकती है दोस्तो साती सात भूमी भवन वाहन आदी के खरीदने के भी आज अच्छे योग बन रहे हैं वेग्यानिक दश्टिकोन और उन्नत सोच आपको आगे बढ़ाने में साहिता प्रदान करेगी बड़े वजर्गों का इशने और आशिरवाद आप पर बना रहेगा दोस्तो साती सात जिस समाचार को प्राप्त करनी के लिए आप काफी समय से प्रियास कर रहे थें आज उसमें आपको सफलता आवस्ष्य मिलेगी सिर्फ अपने कारे को योजना बद तरीके से करने की आपको आवस्ष्य रकता है नोकरी के लिए दी गई प्रितियोगी परिक्षा के पेरणाम भी आपके पक्ष में आ सकते हैं अपने लक्ष के प्रती पूर्ण रूप से एका गर्चित रहें आपको सफलता अवस्ष्य ही प्राप्त होगी ग्यान वर्दक पुस्तकों को पढ़ने में भी समय निश्चित होगा साथ ही किसी आध्यात्मिक और प्रतिष्ट व्यक्ति का भी आज आज आपको आसिरवाद वे मार्ग दर्सन प्राप्त होगा आज सामाजिक वे राजनितिक गति विदियों से थोड़ी दूरी बना कर रखें इसमें समय वर्थ होने के अलावा और कुछ प्राप्त आपको नहीं होने वाला दिल की अपेक्षा दिमाग से आप निर्ण लें दोस्तों साथी साथ आप प्रतिकार करने से एक आरण ही लोग आपके विपक्ष में आएंगे आपको हर काम बड़ी संजदगी और गंबिरता से करना चाहिए थोड़ी सी भी लापरवाई के परिणाम घातक हो सकते हैं किसी रिष्टिदार के स्वास्थ को लेकर भी आज टेंसन रहेगी विध्यारती हास परिहास वे मनुरंजर आदी के व्यर्थ के काम में पढ़कर अपनी पढ़ा आपको सावधानी बरतनी की आवश सकता है साती सात कोई नया निवेस करने से पहले आप अच्छी तरे से जांच पढ़तार कर ले इस समय आर्थिक इस्तिती कुछ मंद रह सकती है घर के बड़े बुजर्गों वे वरिष्ट सदस्यों के स्वास्त का भी आपको विशेश र रखें इससे आपकी आर्थिक ववस्ता में काफी हद तक सुधार आएगा साती सात घर के लोगों के बीच किसी हलकी फुलकी नोक जोंक वे मतबेद की इस्तिती उत्पन हो सकती है किसी रिष्टिदार्च संबंदित कोई एप्रिय समचार आपको विचलित कर सकता है जो लोग अभी तक सिंगल हैं उनके जीवन में कोई प्यारा साथी दस तक दे सकता है अपने प्रेम जीवन को गहराई देने का और एक दूसरे को समझने का आज दिन है जीवन साथी वे परिवार जनों का सहयोग आपके आत्मवल वे आत्मविश्वास को बना कर रखेगा और आप तनाव मुक्त होकर अपने काम पर ध्यान दे पाएंगे दामपत्य संबंदों में मधूरता बनी रहेगी परिवार आपकी प्राथिमिक्ता पर रहेगा जीवन साथी आपकी परिस्तितियों में पूरी तरे से सहयोग देगा साथी माता पिता वे घर के बड़े बज संतान की सहबत वे अध्यन से संबंदित जानकरी अवश्य लेते रहें किसी पुराने मित्र के मिलने से हर देख़ुसियां आपको आज प्राप्त होंगी दोस्टों बात कर लेते हैं अजा आपका वेवय साई केरियर कैसा रहने वाला हैं दोस्टों आज आसमिक धनलाब के योग बन रहे हैं प्रतिस प्रदाओं पर आज आप विजय प्राप्त करेंगे नए कार्रे शुरू करने के लिए समय आपके लिए बहुती अच्छा रहेगा साथिसाथ कारे छित्र में भी काम की अधित्ता रहेगी और दिन भगदोर में व्यतीत होगा दोस्तों साथिसाथ आप पिछले कुछ समय से अपने व्यपार में जी तोड मेहनत व्य परिश्रम कर रहेते काफी हद तक आपको इसके सकारात्मक बेरणाम हासिर होंगे तथा कारोबार के विस्तार संबंदित नई योजनाय भी बनेंगी जो आपके लिए अवस्ते ही लाबदाइक साबित होंगी विवसाय में नेने प्रियोगों पर अमल करना आपके लिए आवश्चक है क्योंकि वर्तवान इस्थिती के कारण कारों के नीती में परिवर्तन जरूरी है अगर आप शेयर्स भूमी आदी में निवेस करने का प्रोग्राम बना रहे हैं तो आप इसमें निवेस कर सकते हैं यह समय आपके काफी अनुकूल है जो की आगे चलकर आपके लिए बहुती लाबदाएक साबित होगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्त कैसा रहने वाला है दोस्तो आज आप अपने सेहत की छमताओं को बनाए रखते हुए अपने समी कामों को पूरी सारा रिक छमता के साथ करने में सफल हो सकेंगे जै दोस्तो आज आपका स्वास्त बहुती अच्छा रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशे शुपाय क्या हैं दोस्तो आज आप इशनान आदिशे निर्वत पर होने के बाद अपने श्रद्धा के अनुसार अपने शामर्थ के अनुसार हरी मूंग का दान भगवान श्री गनेश जी का इसमर्ण करते हुए अवश्य करें जा दोस्तो ऐसा करने से भगवान श्री गनेश जी बहुत जल्द प्रसन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परिशानिया चल रही हैं समस्त परिशानियों का अंत करेंगे और आपको जल्द ही विशेश सुभ भलो की प्राप्ती होंगी और आपके समस्त कार्रे भवतियास अनी से बनते चल जाएंगे दोस्तो भगवान श्री गनेश जी का अश्रबाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट स्बोक्स में जै श्री गनेश सवस्चे लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद